हेलो दोस्तों, welcome to aarav2tech channel. दोस्तों फाइनली दोस्तों यहाँ पर जो है OnePlus ने अपना एक नया स्मार्टफोन इंडिया के अंदर लॉन्च कर दिया है, OnePlus Nord 2, जिसका दोस्तों लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। काफ़ी धमाकेदार फोन यहाँ पर दोस्तों OnePlus ने पेश कर दिया है। लेकिन यार एक बात कहूँ दोस्तों, अभी तक इसमें अभी दो कमियां हमें और देखने को मिलती हैं। बाकी दोस्तों फोन ज़बरदस्त देखने को मिलता है। साथ ही इसकी अगर प्राइसिंग की अगर बात करते हैं तो इसमें दोस्तों आपको जो है यहाँ पर तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं। इसमें आपका जो पहला आता है ये आता है दोस्तों यहाँ पर six G B RAM and one twenty eight G B storage. इसकी जो प्राइसिंग दोस्तों यहाँ पर है वो सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी गई है। तो गजब की प्राइसिंग के साथ यहाँ पर लॉन्च किए गए हैं तीन वेरिएंट। दोस्तों यहाँ पर आपको स्टोरेज का ऑप्शन नहीं मिलता है, यानी कि स्टोरेज को आप एक्सटेंड यहाँ पर नहीं कर पाओगे, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए आइए जानते हैं इस video के अंदर दोस्तों क्या कुछ हमें देखने को मिलता है इसके अंदर, मेरे Opinion क्या है दोस्तों इस स्मार्टफोन के बारे में, आपको ये लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी बातें करने वाला हूं इस video के अंदर। video पसंद आता है तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं video को। दोस्तों OnePlus Nord 2 की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले की। दोस्तों इसमें आपको मिलता है फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले जो कि 6.4 इंच का यहाँ पर दिया गया है, फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आता है। साथ ही इसमें आपको 19 हर्ट्ज का रिफ्रेश मिल जाता है। इसी के साथ यहाँ पर गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोडक्शन मिल जाती है। दोस्तों डिस्प्ले कुल मिला के काफी अच्छा मिल जाता है यहाँ पर। दोस्तों OnePlus इसको यहाँ पर फ्लूइड एमोलेड बोलते हैं, हालांकि सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी होता है। तो OnePlus दोस्तों यहाँ पर इसको अलग नाम से बोलता है। तो फिलहाल दोस्तों जो डिस्प्ले मिलता है दोस्तों काफी गजब का हमें डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। दोस्तों चाहे हम बात करें गेमिंग की, चाहे हम बात करते हैं दोस्तों video की, काफी ज्यादा मजा यहाँ पर आने वाला है OnePlus के इस स्मार्टफोन के साथ में। तो अगर हम दोस्तों पहले से भी कंपेयर करें तो सेम यही यहाँ पर डिस्प्ले देखने को मिलता है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि दोस्तों कलर वगैरह आपको काफी मस्त दिखने वाले हैं। तो ओवरऑल दोस्तों डिस्प्ले के मामले में यहाँ पर कोई भी शिकायत नहीं मिलती है, काफी गजब का डिस्प्ले यहाँ पर दिया गया है। और वहीं दोस्तों ग्लास अगर देखें तो हमें फाइव मिलता है। हालांकि दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर विक्टस अगर हमें मिल जाता तो और भी अच्छा स्मार्टफोन बन जाता। और वहीं से दोस्तों बात करें अगर हम परफॉर्मेंस की, दोस्तों काफी तगड़ी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पर जो आपको MediaTek का फ्लैगशिप फाइव जी प्रोसेसर यानी कि यहाँ पर dimensity 1200 देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर ए आई यानी कस्टम जो ए आई के साथ यहाँ पर यूज किया गया है और काफी अच्छा एक्सपीरियंस यहाँ पर देखने को मिलता है। साथ ही अगर दोस्तों अगर हम मतलब नॉर्मल से कंपेयर करें दोस्तों बहुत ज्यादा डिफरेंस आप यहाँ पर नहीं देखेंगे, लेकिन जो परफॉर्मेंस है वो काफी गजब की देखने को मिल जाती है। इसके अलावा एंटूटी स्कोर की बात करें दोस्तों शायद छह लाख से ऊपर एंटूटी स्कोर यहाँ पर जाता है, यानी कि गेमिंग परफॉर्मेंस दोस्तों यहाँ पर काफी धांसू देखने को मिलने वाले हैं। जो भी बैटल ग्राउंड सीओडी वगैरह खेलना चाहते हैं बड़े ही आराम से खेल सकते हैं दोस्तों। साथ ही यहाँ पर जो भी यहाँ पर वीडियो एडिटिंग भी करना चाहते हैं या फिर फोटोग्राफी के लिए फोन ले रहे हैं दोस्तों गजब की फोटोग्राफी यहाँ पर करने वाले हैं। तो ओवरऑल दोस्तों परफॉर्मेंस के बारे में दोस्तों मैं एक नंबर बोलूंगा यहाँ पर, क्योंकि दोस्तों और साथ ही दोस्तों ये भी कहना यहाँ पर जरूरी है क्योंकि ये पहला स्मार्टफोन बन जाता है जो कि दोस्तों MediaTek के प्रोसेसर के साथ लॉन्च किया गया। हालांकि अभी तक कोई भी स्मार्टफोन दोस्तों OnePlus ने कभी भी दोस्तों MediaTek का यूज नहीं किया था, लेकिन ये पहला स्मार्टफोन है जो कि MediaTek के साथ आ रहा है। और मेरे ख्याल से ये भी मतलब एक चीज अच्छी बात है क्योंकि यहाँ पर दोस्तों MediaTek का ये फ्लैगशिप प्रोसेसर है यहाँ पर जो कि यूज किया गया है, तो ये बहुत अच्छी बात है। साथ ही और ये फाइव जी दोस्तों है ही यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर एक बात दोस्तों काफी अच्छी लगी मुझे कि फाइव जी होने के साथ दोस्तों यहाँ पर जो बैंड यूज किए गए वो यहाँ पर काफी ज्यादा यूज किए हैं। फिलहाल मैं अभी आगे बात करने वाला हूँ। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर फोटोग्राफी की दोस्तों, तो यहाँ पर आपको मिलता है सोनी का I M X सेवन सिक्स सिक्स सेंसर यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल का आता है। और जो कि इसके अलावा जो यहाँ पर सेकेंडरी कैमरा है वो आपको 8 मेगापिक्सल का है, जो कि अल्ट्रा वाइड है, और साथ में यहाँ पर 2 मेगापिक्सल का दोस्तों यूजलेस कैमरा मिलता है। ये दोस्तों मुझे यहाँ पर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा क्योंकि दोस्तों इतना महंगा फोन और साथ ही ये 2 मेगापिक्सल का कैमरा, मुझे दोस्तों नहीं पता यहाँ पर ये 2 मेगापिक्सल का कैमरा ये लोग क्यों दे देते हैं फालतू में, यूजलेस कैमरा है ये, किसी भी काम का नहीं है। तो ये एक कम का, काफ़ी मतलब मुझे काफ़ी बड़ी कैमरे मतलब जो कमी लगी है ये, ये सबसे बड़ी कमी लगी है 2 मेगापिक्सल का। क्योंकि दोस्तों एक तरीके का एक प्रीमियम फ़ोन को देखते हैं दोस्तों, एक फ्लैगशिप किलर फ़ोन है ये, हम कह सकते हैं एक तरीके से दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर जो आपको कैमरा की परफॉर्मेंस दोस्तों काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है। लेकिन यार यहाँ पर अगर 5 मेगापिक्सल का कैमरा दे देता दोस्तों पता नहीं क्या बिगड़ जाता, काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन बन जाता, जो कि ये जो है पूरा कॉम्बिनेशन खराब कर रहा है। हालांकि फिलहाल के लिए कोई दिक्कत नहीं है, इसका हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पर जो कॉम्बिनेशन आता है कि मतलब fifty plus eight plus two, तो दोस्तों ये नहीं सही लगता है। यहाँ पर कम से कम दोस्तों 5 मेगापिक्सल का देना ही चाहिए था। बाकी अगर अल्ट्रा वाइड की बात करें दोस्तों यहाँ पर 8 मेगापिक्सल ही दिया गया है, साथ ही इसको भी दोस्तों यहाँ पर बढ़ाना चाहिए था। तो फिलहाल दोस्तों ओवरऑल जो रियर कैमरा की परफॉर्मेंस आपको 50 मेगापिक्सल का मिल जाता है, यानी कि सबसे ज़्यादा मेन कैमरा का यूज़ करते हैं तो काफ़ी गजब की परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाली है। और साथ ही इसमें आपको जो है ओ I S का सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन, यानी कि जो वीडियो वगैरह आप रिकॉर्ड करने वाले हैं बहुत ही गजब की यहाँ पर रिकॉर्ड होने वाली है, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, जो कि आपको पिछले नॉर्ड में देखने को नहीं मिला था। दोस्तों अगर हम अपग्रेड की बात करें तो काफी अच्छा खासा अपग्रेड हमें देखने को मिल जाता है। साथ ही इसके अलावा दोस्तों अगर हम फ्रंट कैमरे की अगर बात करते हैं तो वहां पर हमें 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया है, जिसमें हमें ई I S यानी कि इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात है। फ्रंट कैमरे से भी आप काफी अच्छी अच्छी यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। वहीं अगर वीडियो रिकॉर्डिंग की दोस्तों बात करते हैं रियर कैमरे से, तो इसमें आप फोर के थर्टी एफ पी एस पर रिकॉर्ड कर पाओगे। और अगर बात करें हम फ्रंट कैमरे की तो इसमें भी आप यहाँ पर जो है फुल एच डी में जो है थर्टी एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। तो ओवरऑल जो कैमरा है दोस्तों यहाँ पर दिया गया है ओवरऑल काफी मुझे पसंद आया यहाँ पर, बस केवल एक 2 मेगापिक्सल के कैमरे को छोड़ के। दोस्तों अगर ये 5 मेगापिक्सल होता तो काफी अच्छा ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर कैमरा सेटअप बन जाता। फिलहाल के लिए ये तो बहुत ही अच्छा है, कोई भी शिकायत नहीं है, बस केवल 2 मेगापिक्सल का दोस्तों मेरे ख्याल से अब भी अगर समझता है वन प्लस तो अगली बार से फिलहाल के लिए दोस्तों ऐसा ना देखने को मिले, यही मैं यहाँ पर कोशिश करता हूँ। और भाई इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर बैटरी की, तो उसमें आपको जो है पैंतालीस सौ पचास एम एच की बैटरी मिल जाती है। साथ ही इसमें आपको जो है 65 वाट की वार्प चार्जिंग देखने को मिलती है, जो कि काफी अच्छी बात है। यहाँ पर आपका फोन दोस्तों काफी जल्दी चार्ज होने वाला है और साथ ही बैटरी बैकअप भी काफी अच्छा मिलेगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो प्रोसेसर है वो 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, जो कि आपको काफी अच्छी यहाँ पर पावर कंजम्पशन देखने को आपको मिल जाएगी। तो ओवरऑल दोस्तों बैटरी कंजम्पशन काफी कम होने वाला है, तो इससे इसके साथ आपको जो है यहाँ पर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी बैटरी की, वो भी काफी अच्छी देखने को मिलेगी। इसके अलावा बात करें हम स्टोरेज एंड रैम ऑप्शन की, तो उसमें आपको दोस्तों टोटल 3 रैम ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि पहला आता है यहाँ पर सिक्स जीबी रैम, दूसरा एट जीबी रैम और जो तीसरा आता है वो ट्वेल्व जीबी रैम, जो कि आपको पता है पिछले में भी जो सी लॉन्च हुआ था उसमें भी दोस्तों में यहाँ पर यही 3 ऑप्शन देखने को मिले थे। और ये जहां पर जो है तो L P D D R four X RAM का यूज किया गया है। और बात करें दोस्तों स्टोरेज ऑप्शन की, तो उसमें आपको दोस्तों दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि one twenty eight G B and two fifty six G B. दोस्तों टू फिफ्टी सिक्स वाला आपको मिलता है ट्वेल्व जीबी वेरिएंट के साथ में।
अब बात करें स्टोरेज टाइप की दोस्तों, इसमें आपको यूएफएस 3.1 स्टोरेज देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एकदम अल्ट्रा हाई स्पीड आपको देखने को मिलने वाली है दोस्तों। रीड राइटिंग की स्पीड बहुत ही गजब की रहने वाली है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है दोस्तों। ओवरऑल फोन दोस्तों काफ़ी स्मूथली यहाँ पर वर्क करने वाला है। और वहीं दोस्तों इसके अलावा बात करें हम ओएस की, तो इसमें आपको ऑक्सीजन ओएस देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर काफ़ी क्लीन एक्सपीरियंस यहाँ पर होता है। साथ ही हम बात करें यहाँ पर ये एंड्रॉयड 11 पर बेस्ड है। और इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर जो है एक्सपीरियंस की, तो काफ़ी अच्छा होने वाला है। और साथ ही दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर अपडेट की, तो वन प्लस का दोस्तों यहाँ पर कहना है कि आपको दो साल तक यहाँ पर अपडेट देगा और मतलब एंड्रॉयड वर्जन जो है अपडेट यहाँ पर किया जाएगा। साथ ही आपको यहाँ पर तीन साल का सिक्योरिटी पैच जो है मिलने वाला है, तो ये भी एक काफ़ी अच्छी बात है। यानी आपका स्मार्टफोन अगर आप पैसा इतना खर्च कर रहे हो तो आप ये समझ लीजिए दोस्तों, एक तो आपको ये मिल रहा है, यानी कि अगले दो साल तीन साल टोटल आपके यहाँ पर स्मार्टफोन के लिए होने वाले हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात लगी मुझे यहाँ पर, इसके लिए एक लाइक बनता है। बात करें दोस्तों अगर सिक्योरिटी फीचर की, दोस्तों ये जो है डुअल फाइव जी सपोर्ट के साथ आता है। साथ ही यहाँ पर आपको टोटल जो है सेवन बैंड देखने को यहाँ पर शायद से मिल जाते हैं, तो काफ़ी अच्छी बात है। पिछले में दोस्तों अगर हम बात करें तो केवल एक ही बैंड दिया गया था, यानी सी फाइव जी की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर हमें एक बैंड दिया गया था। लेकिन दोस्तों वन प्लस को अपनी गलती समझ में आ गई दोस्तों, इस बार यहाँ पर काफ़ी सारे बैंड यहाँ पर दे दिए गए, यानी कि सेवन बैंड देखने को मिल जाते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और साथ ही इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर जो है आपको एनएफसी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो ये भी एक काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर यार मुझे मिसिंग लगती है, जो कि यहाँ पर three point five M M jack दोस्तों ये नहीं दिया गया है, तो ये काफ़ी मतलब कह सकते हैं पबजी वालों के लिए दोस्तों, बैटल ग्राउंड वालों के काफ़ी एक मेजर चीज़ हो सकती है कि यार यहाँ पर जो है हेडफोन जैक नहीं दिया गया है, इसके लिए आपको कनेक्टर का यूज़ करना रहेगा। इसके अलावा दोस्तों इसमें आपको ब्लूटूथ 5.2 का वर्जन मिल जाता है, जो कि एक काफ़ी अच्छा वर्जन है, लेटेस्ट वर्जन है। इसके अलावा दोस्तों बात करें अगर हम वाईफाई की, तो इसमें आपको वाईफाई 6 देखने को मिलता है, तो ये काफ़ी प्लस पॉइंट हो जाता है कि यहाँ पर आपको वाईफाई 6 दिया गया। अभी तक दोस्तों लेटेस्ट में दोस्तों वाईफाई 5 ही ज़्यादातर में देखने को मिल जाता है, या फिर हमें डुअल बैंड वाईफाई देखने को मिल जाता। लेकिन अगर इस प्राइस रेंज की दोस्तों बात करें तो यहाँ पर हमें वाईफाई 6 देखने को मिलता है, तो ये भी एक काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। इसके दोस्तों बात करें अगर हम फोन के डिजाइन की, तो आपको दोस्तों पीछे की तरफ यहाँ पर फ्रंट एंड बैक दोनों की तरफ आपको ग्लास देखने को मिलता है, जो कि गोरिल्ला ग्लास 5 दिया गया है। बाकी अगर डिजाइन की दोस्तों बात करें तो पीछे की तरफ ये आपको वन प्लस का दोस्तों 9 सीरीज जो है इसमें एक वेरिएंट आता है दोस्तों 9R दोस्तों सेम बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर देखने को मिलता है, कोई भी दोस्तों लुक में चेंज नहीं है, तो सेम देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छा लुक देखता मतलब देखने में लगता है दोस्तों। साथ ही यहाँ पर आपको तीन कलर देखने को मिल जाते हैं, तो ओवरऑल दोस्तों लुक वाइज दोस्तों काफ़ी अच्छा लगता है फ़ोन। और साथ ही एक ग्रीन कलर दिया हुआ है उसमें, जो कि काफ़ी बेहतरीन लगता है। तो अगर आप दोस्तों यहाँ पर जो भी फ़ोन ले रहे हो तो आप मुझे बताइएगा तीनों में से आपको कौन से कलर ज़्यादा पसंद आए हैं दोस्तों, तो कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों। मुझे तो फिलहाल अगर मैं देखूँ तो दोस्तों यहाँ पर मुझे दो कलर सबसे ज़्यादा अच्छे लगे, तो दोस्तों आपका जो ग्रीन और दूसरे नंबर दोस्तों यहाँ पर ब्लू दोस्तों, क्योंकि ब्लू दोस्तों इससे पहले भी लॉन्च हुआ था। दोस्तों दोनों ही कलर यहाँ पर काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों इसके अलावा अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सिक्योरिटी फीचर की, तो आपको दोस्तों इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है जो कि काफी फास्ट है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो है हमें फेस अनलॉक देखने को मिल जाता है, तो ये काफी अच्छी बात है। और इसके अलावा दोस्तों वन प्लस की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी दोस्तों, यहाँ पर आपको अलर्ट स्लाइडर मिल जाता है जो कि सी फाइव जी में दोस्तों यहाँ पर हटा दिया था, तो ये काफ़ी गलत हुआ था सी फाइव जी के साथ में, लेकिन यहाँ पर अच्छी बात है कि दिया गया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात यहाँ पर होती है कि हमें अलर्ट स्लाइडर भी देखने को मिलता है। और वहीं दोस्तों इसके अलावा बात करें दोस्तों स्पीकर की, तो उसमें आपको डुअल स्टूडियो स्पीकर देखने को मिल जाते हैं दोस्तों, काफ़ी मतलब मूवी वगैरह का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होने वाला है। साथ ही यहाँ पर हैप्टिक फीडबैक दोस्तों वो भी काफ़ी अच्छा होने वाला है, यानी कि आप गेमिंग वगैरह जब करेंगे तो जो आपको हैप्टिक फीडबैक यहाँ पर मिलता है, यानी वाइब्रेटर मोटर जो यहाँ पर मिलती है वो काफ़ी गजब की देखने को मिलने वाली है। तो पूरा दोस्तों एक्सपीरियंस आपको इस फोन के साथ काफ़ी गजब का होने वाला है। नो डाउट दोस्तों फोन काफ़ी मतलब एकदम धांसू फीचर के साथ लॉन्च किया गया है। अगर दोस्तों यहाँ पर मेन जो दो प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर लगी है, पहला दोस्तों कैमरे को लेकर, जो कि यहाँ पर एक जो फंक्शन दोस्तों यानी कि जो कैमरे की बात करें दोस्तों उनको जो सेटअप को खराब कर रहा है, दो मेगापिक्सल का कैमरा। इसके अलावा दोस्तों दूसरा यहाँ पर three point five M M jack देखने को नहीं मिलता है। तो ये दो चीज़ें दोस्तों यहाँ पर छोड़ के बाकी फ़ोन काफ़ी गजब का है दोस्तों। Three point five M jack के लिए आप यहाँ पर जो है कनेक्टर का यूज़ कर सकते हैं, तो आपको ज़रूर से इसका यूज़ यहाँ पर करना ही होगा। बाकी आप ब्लूटूथ वगैरह तो कनेक्ट कर सकते हो, सबसे अच्छी बात है। तो जो लोग दोस्तों ब्लूटूथ से यहाँ पर कनेक्ट करते हैं तो उनके लिए तो three point five M M jack कोई भी दिक्कत नहीं होगी, लेकिन फिर भी दोस्तों जो पबजी लवर है क्योंकि दोस्तों उनको थोड़ी बहुत दिक्कत यहाँ पर जरूर से होने वाली है। बाकी फ़ोन ओवरऑल काफ़ी गजब का पेश किया गया है। साथ ही अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें दोस्तों, मैं बता ही चुका हूँ आपको इसका बेस वेरिएंट सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में आता है। और जबकि दोस्तों ये वेरिएंट आपको पता ही है दोस्तों वन प्लस का नहीं मिलने वाला है, तो ये वेरिएंट तो नहीं मिलने से रहा, क्योंकि दोस्तों ये क्योंकि हर फोन के साथ यही होता है कि वन प्लस का जो बेस वेरिएंट होता है वो कम ही देखने को मिलता है। हालांकि बोला गया है कि अगस्त से आपको ये देखने को मिल सकता है। फिलहाल के अभी के लिए जो वेरिएंट मिल रहा है वो मिल रहा है आपको eight G B RAM and one twenty eight G B storage, यही आपको यहाँ पर बाई करना होगा, जो कि उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में आता है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों कुछ ऑफर वगैरह देखने को मिल जाते हैं, अगर वो आप यहाँ पर लगाते हो तो ये सेम ही फोन आपको अट्ठाईस हज़ार के आसपास मिल जाता है। दोस्तों ऑफर की सारी डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जरूर से डिस्क्रिप्शन चेक कर लें। साथ ही अगर आप इस स्मार्टफोन को बाई करना चाहते हैं दोस्तों लिंक मैंने दे दिया है, आप बाई कर सकते हो। हालांकि दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको सेम प्राइस में मिलने वाला है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ मेरी हेल्प हो जाएगी, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, जरूर से कीजिएगा दोस्तों। अगर आप एक स्मार्टफोन लेने वाले हो वन प्लस का तो काफ़ी अच्छी बात है, आप डेफिनेटली दोस्तों इस स्मार्टफोन को बाई कर सकते हो। बाकी दो जो प्रॉब्लम थी वो मैंने आपको बता दी है दोस्तों, साथ ही मैंने अपने ओपिनियन शेयर कर दिए हैं। और ये 26 जुलाई से दोस्तों फ़ोन आ रहा है मार्केट में, और दोस्तों क्यों 26 जुलाई को केवल प्राइम मेंबर्स के लिए, साथ ही जो रेड केबल के हैं यानी कि मेंबर्स हैं वन प्लस के, तो उनको केवल मिलने वाला है। लेकिन जो ओपन सेल है दोस्तों वो 28 जुलाई से, यानी कि जो नॉर्मल यूजर है उनके लिए 28 जुलाई से दोस्तों ये मिलने वाला है। फिलहाल के लिए उसका जो बेस वेरिएंट है वो आपको अगस्त से देखने को मिलेगा। दोस्तों मेरे ख्याल से सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर आपको बताई दी है, बाकी मैंने अपने ओपिनियन भी आपके साथ शेयर कर दिया। दोस्तों आप बताइए आपके सोचते हैं स्मार्टफोन के बारे में आपको कैसा लगा, कमेंट हमें जरूर बताएगा। साथ ही video पसंद आया तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा और ऐसी इंटरेस्टिंग video के लिए दोस्तों चैनल को Subscribe कर लीजिए। इसके अलावा आप मुझे कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझे instagram पर दोस्तों डीएम कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो, तो डेफिनेटली कोई भी क्वेश्चन है तो आप जरूर पूछिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।